शुक्र भगवान की कहानी। एक सासू बहू थी। सासू शुक्र भगवान की सेवा पूजा करती थी। शुक्र भगवान की मूर्ति को एक आड़े में बैठा कर रखती थी। एक बार सासू तीर्थ जाने लगी, तब बहू को बोली कि मेरे शुक्र भगवान की पूजा का नियम है, सो मेरे पीछे से मेरे भगवान की सेवा पूजा कर देना। सासू तीर्थ चले गई। बहू ने शुक्र भगवान की पूजा नहीं की और घर का काम करने लगी। यह देखकर आड़े में बैठे शुक्र भगवान हंसने लगे कि मेरी पूजा तो नहीं की और घर का सारा काम कर रही है। शुक्र भगवान को हंसते देख बहू पनिहारिन से बोली, यह देख मुझे देखकर हंसता है, इसलिए तुम इस भगवान की मूर्ति को अपने घर ले जाओ। तब पनिहारिन बोली कि मेरे घर में भी बहू बेटी है, सो मैं घर तो नहीं ले जाऊंगी, यदि तुम कहो तो बाहर गड्ढा खोदकर गाड़ दूंगी। बहू बोली, गाड़ दो। तब पनिहारिन ने गड्ढा खोदकर शुक्र भगवान को गाड़ दिया। इधर बहू के घर में सारी धन संपत्ति खत्म होने लगी। अन्नदाता के बैर पड़ गए। तब बेटे ने पत्नी से पूछा, अपने घर का धन कहाँ गया? बहू बोली, आपकी माँ तीर्थ पर गई है, सो वही ले गई होगी। माँ को तार चिट्ठी देकर बुलाया। माँ आई तो बे, बेटे ने पूछा, माँ आपने सब धन कहाँ रखा? माँ बोली, बेटा मुझे क्या मालूम कि धन कहाँ गया। माँ ने ऊपर आड़े में देखा कि शुक्र जी की मूर्ति वहाँ नहीं है। तब सासू बोली, बहू मूर्ति कहाँ गई? वह बोली कि शुक्र जी मुझे देखकर हंस रहे थे, चाहे तो पनिहारिन से पूछ लेवे। पनिहारिन से पूछा तो वह बोली कि बाहर गड्ढा खोदकर गाड़ दिया है। तब सासू जी ने शुक्र जी की मूर्ति को निकाला, नहलाया तथा आड़े में विराजमान करके पूजा करी। सासू फिर रोज वैसे ही शुक्र भगवान की सेवा पूजा करने लगी तो उनके घर में पहले जैसे ही धन संपत्ति हो गई। तब बेटा बहू की आँख खुली। बहू बहुत बहुत पछताई कि हमसे गलती हुई है। उसके बाद से बहू भी रोज पूजा करने लगी। हे शुक्र भगवान, जैसे सासू जी को टूटे वैसे सभी को टूटना, कहते सुनते हुंकारे भरते सारे परिवार को टूटना, खोटी की खरी अधूरी की पूरी।